नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं rcn today. आइए जान लेते हैं अभी की बड़ी खबर breaking news के बारे में, अभी की latest update के बारे में बात करेंगे। पूरी update को जानने के पहले video को लाइक शेयर करना मत भूलें। video पसंद आए तभी लाइक करें, अगर आपको video पसंद नहीं है तो video को डिसलाइक कर दें। लेकिन video को ओपन करने के बाद आपका कर्तव्य बनता है कि video को लाइक या डिसलाइक ज़रूर करें, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले, मैं आपको ऑथेंटिक जानकारी दूँ। video बहुत पसंद आए तभी channel को सब्सक्राइब करें, अन्यथा channel को सब्सक्राइब ना करें। जब भी channel को सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें, जिससे हमारे video का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, video को आप सबसे पहले देख पाएँ। सबसे पहले मैं बात करूंगा UP triple S C की भर्ती को लेकर। जैसा कि मेरे द्वारा कल आपको बताया गया था कि कल मैं जानकारी कलेक्ट करने के बाद आपको बताऊंगा कि इस भर्ती का विज्ञापन जारी होने वाला है और प्रक्रिया कहां तक पहुंची। मुझे जानकारी प्राप्त हो चुकी है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि एएनएम भर्ती का नोटिफिकेशन तैयार हो चुका है। एएनएम भर्ती का नोटिफिकेशन तैयार हो चुका है। एएनएम भर्ती का नोटिफिकेशन नवंबर के अंतिम सप्ताह तक जारी कर दिया जाएगा, तो आप लोग तैयार रहिए। भर्ती का विज्ञापन आपके समक्ष बहुत जल्द होगा। जहां तक रही लेखपाल भर्ती के संबंध में, तो आपको मालूम होगा कि लेखपाल भर्ती में नियमावली को लेकर थोड़ा पेचीदा मामला है, जिस पर काम चल रहा है और मंडल स्तर पर परीक्षा कराने की बात चल रही है। कई उसमें विसंगतियां हैं जिसको दूर करने का प्रयास किया जा रहा है, जल्द ही दूर कर दिया जाएगा। दिसंबर में आपको लेखपाल भर्ती का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। एक और जहन में आपके सवाल होगा कि भर्ती कंप्लीट हो पाएगी या नहीं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं भर्ती कंप्लीट होने की कोई गारंटी नहीं है। जब सरकार के द्वारा इंटरव्यू समाप्त कर दिया गया है तो आखिरकार इंटरव्यू का प्रावधान क्यों किया जा रहा है, इसका रीज़न क्या है, यही बात समझ में नहीं आ रही है। आपको मालूम होगा कि लिपिक की भर्ती भी होने वाली है। देखिए, जितनी भर्तियों का जिक्र समाचार पत्र में आ रहा है, हो रहा है, जितनी खबर आप लोग पढ़ रहे हैं, उसमें से अगर ये दस फीसदी भर्ती पूरी कर दें विज्ञापन निकाल के, तो मैं मान लूँगा। जैसा कि मेरे द्वारा महीनों पहले आपको बताया गया था कि UP triple S C के द्वारा जितनी भी नई भर्तियों का विज्ञापन जारी किया जाएगा और पुरानी भर्तियां, पुरानी भर्तियों का दस परसेंट और नई भर्तियों का दस परसेंट अगर भर्ती पूरी करके ज्वाइनिंग दे दें तो मैं, मैं मान लूँगा कि आयोग के द्वारा कार्य किया जा रहा है, लेकिन ऐसा संभव नहीं है। आप देखिए आगे होता है क्या। सरकार कहती है कि हम चार लाख से अधिक भर्तियां पूरी कर चुके हैं और कंप्लीट हो चुकी हैं, ज्वाइनिंग मिल चुकी है, लेकिन कई भर्तियां लंबित हैं, उन अभ्यर्थियों को अभी तक ज्वाइनिंग नहीं मिली है। और एक परिणाम आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा और अगले सप्ताह हो सकता है कि परिणाम जारी हो जाए। लोअर टू का जूनियर असिस्टेंट का सब परिणाम तैयार है। अब किसके निर्देश पर जारी किया जा रहा है, क्यों इतना विलंब किया जा रहा है, यह बात समझ में नहीं आ रही है। लेकिन हाँ, अगले सप्ताह आपको एक भर्ती परीक्षा परिणाम देखने को मिल सकता है, जहाँ तक मुझे जानकारी है।
अगली update है RO ARO परीक्षा को लेकर। सभी के जहन में एक सवाल है, क्या RO ARO की परीक्षा टलेगी? ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि पाँच तारीख को एएसआई की परीक्षा है। कई प्रतियोगी छात्रों ने कमेंट किया जो उस भर्ती परीक्षा के लिए अप्लाई किए हैं और इस भर्ती परीक्षा के लिए भी अप्लाई किए हैं, यानी कि एएसआई के लिए भी अप्लाई किए हैं, RO ARO के लिए भी अप्लाई किए हैं। अब किस परीक्षा में प्रतिभाग करें, उनके जहन में सवाल है। तो मैं आपसे बताना चाहता हूँ, जिस परीक्षा की तिथि पहले निर्धारित की जा चुकी है, जिसका जिक्र पहले हो चुका है, वह परीक्षा तो स्थगित नहीं होगी। और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा खासकर स्थगित नहीं होती, बहुत विषम परिस्थिति में स्थगित होती है। एएसआई की डेट बाद में आई है, उस परीक्षा तिथि में परिवर्तन किया जा सकता है, इसकी संभावना है, लेकिन अभी हम कुछ नहीं कह सकते हैं कि परीक्षा तिथि में परिवर्तन होगा या नहीं होगा, क्योंकि अभी ऐसा कोई डिसीजन नहीं हुआ है। तो आपको डिसाइड करना है कि कौन सी परीक्षा में आपको प्रतिभाग करना है। जिस क्षेत्र में आपका बेस मजबूत हो, जिस क्षेत्र में आपकी तैयारी बेहतर हो, उस क्षेत्र में जाइए, आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा। परीक्षा टलने वाली नहीं है, अफवाहों पर आपको ध्यान नहीं देना है। एक और महत्वपूर्ण खबर है, जैसा कि आपको मालूम होगा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आज ऐलान किया है कि तीनों कृषि कानून बिल को वापस किया जाएगा। अब सवाल है, क्या किसानों का धरना समाप्त हो जाएगा, किसान अपने घर लौट जाएंगे? तो मैं आपसे बताना चाहता हूं, इसकी संभावना अभी नहीं है। जब तक जो किसान के लिए कृषि कानून बिल बनाया गया था वह सदन से पारित हुआ था, जब, जब तक वहां से उसे रद्द नहीं किया जाएगा, प्रक्रिया के तहत रद्द नहीं किया जाएगा, उसकी कॉपी किसानों को नहीं मिलेगी। साथ ही साथ राष्ट्रपति के पास जब तक नहीं जाएगा, वहां से स्वीकृति नहीं मिलेगी, और जब तक एमएसपी पर कानूनी गारंटी नहीं मिलेगी, तब तक धरना प्रदर्शन स्थगित होने वाला नहीं है। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा कृषि कानून के लिए आंदोलन कर रहे किसान कह रहे हैं। मेरा एक सवाल है आप लोगों से, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर जवाब दीजिएगा, क्योंकि यह बहुत ही अहम सवाल है। जब कृषि कानून बिल बनाया गया था तो क्या किसानों से पूछा गया था? दूसरा सवाल मेरा है, जब किसान थे ही नहीं, सब खालिस्तानी और सब उग्रवादी थे, तो आखिरकार कृषि कानून बिल वापस सरकार के द्वारा क्यों लिया गया? एक और महत्वपूर्ण सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या कृषि कानून बिल वापस करने से, ऐलान करने से कृषि कानून बिल वापस हो गया है? क्या इसका लाभ बीजेपी को चुनाव में मिलेगा? आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। आपकी राय हमारे लिए अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि किसी भी कृषि, आ, बिल हो या कोई भी बिल हो, पास करने के लिए एक कानूनी प्रक्रिया होती है। जिस तरह से उसको पास किया जाता है, जिस प्रक्रिया के तहत उसको पास किया जाता है, उसी प्रक्रिया के तहत उसे रद्द भी किया जाता है। तो मुंह से कह देने से, ऐलान कर देने से कोई भी कानून रद्द नहीं होता है।
उस प्रक्रिया के तहत जब रद्द हो जाएगा, कॉपी जो किसानों को मिल जाएगी तो किसानों के द्वारा धरना प्रदर्शन को तुरंत स्थगित कर दिया जाएगा, अपने घर को लौट जाएंगे। जिसकी लड़ाई है उसमें धीरे धीरे करके सफलता मिल रही है और सरकार को ऐसा लग रहा है ऐसा नहीं करेंगे तो 2022 की विधानसभा चुनाव में झटका लग सकता है। और जब 2022 की विधानसभा चुनाव में झटका लगेगा तो 2024 का रास्ता आसान नहीं होगा। अगली update है uppsc की। uppsc के माध्यम से दो भर्ती परीक्षा परिणाम आपको बहुत जल्द देखने को मिल सकता है। कौन कौन से भर्ती परीक्षा परिणाम? पहला gic प्रवक्ता का, जिसके संबंध में आप लोग बार बार जानकारी मांगते हैं, परिणाम तैयार है। परिणाम आपका कभी भी जारी किया जा सकता है। प्रबल संभावना है कि अगले सप्ताह आपका परिणाम आ जाए, प्रबल संभावना है। स्पष्ट रूप से मैं नहीं कहूँगा क्योंकि उसके संबंध में बैठक होगी, निर्णय होगा, उसके बाद परिणाम आएगा, लेकिन अगले सप्ताह आने की उम्मीद है। पीसीएस प्रीलिम्स रिजल्ट पर काम चल रहा है। पीसीएस प्रीलिम्स रिजल्ट भी लगभग लगभग तैयार हो गया है, अंतिम चरण में काम है। नवंबर के अंतिम, दिसंबर के फर्स्ट वीक तक आपको पीसीएस प्रीलिम्स का रिजल्ट भी देखने को मिल सकता है। तो जो भी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ, सबसे पहले सौ फीसदी ऑथेंटिक दे रहा हूँ। अधिकतम पंद्रह दिसंबर बोला गया, लेकिन मैं मानता हूँ कि नवंबर के अंतिम और दिसंबर के फर्स्ट वीक तक आपको पीसीएस प्रीलिम्स का रिजल्ट देखने को मिलेगा। इस संबंध में जानकारी मेरे द्वारा तीन महीने पहले आपको दी गई थी, तो जो बताया हूँ वही हो रहा है, वही होगा भी। एक और महत्वपूर्ण खबर है Rajasthan Shikshak Bharti को लेकर, बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। इसके संबंध में आपको जानकारी होना आवश्यक है। Rajasthan Shikshak Bharti का विज्ञापन कब तक आएगा, कितने पदों पर आएगा? देखिए, पचास हज़ार पदों पर भर्ती की मांग चल रही है, क्योंकि सरकार ने ऐलान किया था इकतीस हज़ार पदों पर तीन साल पहले, और तीन साल पहले जब ऐलान किया गया था, अब तक कम से कम बीस पच्चीस हज़ार पद और रिक्त हो गए हैं। तो जो प्रतियोगी छात्र हैं, अभ्यर्थी हैं, जो रीट की परीक्षा में प्रतिभाग किए थे लेवल वन, लेवल टू, उनकी मांग है कि शिक्षक भर्ती का विज्ञापन पचास हज़ार पदों पर निकाला जाए। अब पचास हज़ार पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी होगा या नहीं जारी होगा, मुख्यमंत्री के द्वारा ऐसा अभी कोई भी बयान नहीं दिया गया है। अशोक गहलोत के द्वारा कोई बयान नहीं दिया गया है, न शासन में इसके संबंध में कोई भी चर्चा है। ज्ञापन दिया जा रहा है, बातें शासन में पहुंच रही हैं, लेकिन पदों को बढ़ाने को लेकर कोई भी चर्चा नहीं है। तो आपके जहन में एक सवाल होगा कि विज्ञापन कितने पदों पर आएगा, तो मैं आपको बता दूं पंद्रह और सोलह हज़ार। पंद्रह हज़ार एक आएगा, सोलह हज़ार एक आएगा, कुल मिलाकर इकतीस हज़ार पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी हो गया, इकतीस हज़ार के आसपास। तो आप लोग तैयारी करिए, बहुत जल्द आपको विज्ञापन देखने को मिलेगा। विज्ञापन पर कार्य चल रहा है। अगर आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी चाहिए तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए। जय हिंद, जय भारत, तो नमस्कार।